गाजा में हमास से जंग लड़ रही इसराइली सेना को हिजबुल्ला लड़ाकों से भी सामना करना पड़ रहा है दावा किया जाता है कि इसराइल और हमास युद्ध में अब हिजबुल्ला भी कूद गया है हिजबुल्ला दक्षुणी लिबनान सीमा से इस्राइल पर लगातार हमले कर युद्ध की आग कुभड़का रहा है हिजबुल्ला दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकी संगटनों में से एक माना जाता है हाल में हिजबुल्ला ने इस्राइल पर बंबारी तेज कर दी है हाला कि इसराइल भी दोनों मोर्चों पर मुस्तैदी से टटा हुआ है इस पीच हिजबुल्ला ने फिलिस्तीनियों और गाजा के समर्थन में इसराइली सेना के खिलाफ 10 खतरनाक अभियानों को अंजाम दिया हिजबुल्ला ने इसराइल के खिलाफ ऑपरेशन की शुरुआत कर शनिवार सुबह 9 बजे दो बुरकान रॉकेट के साथ कोब्रा हिल पर हमला बोला दोपहर 12 बजे रॉकेट हतियारों का उप्योग कर अलधहरा साइट के पास इसराइली कब्जे वाले सैनिकों को भी निशाना बनाया दोपहर 20 बजे राम्या साइट को निशाना बनाया शाम चार बजे आयता अलशाब शहर के खिलाफ इसराइली हमले के जवाब में बुरकान रोकेट से जार बैरक को निशाना बनाये गया इसके बाद इसराइल के कबजे वाले लिबनानी शीबा फार्म्स में दो इसराइली साइटों पर हमला किया गया शाम करीब साढ़े चार बजे रोकेट तो खाने के साथ इसराइली कबजे वाले सैनिकों की एक समू को निशाना बनाया शाम करीब पाच बजे हिजबुल्ला ने बुरकान रोकेट से रमीम बैरक पर हमला बोला दोनों अपरेशन में सीधे लक्ष को भेदा गया ऐसी आशंका है कि गाजा में चल रही लडाई के बीच इसराइल और लिबनान में भी भीशड़ जंग चिडने के आसार दिख रहे हैं हिजबुल्ला के रोकेट हमलों के कुछ गंटों के भीतर ही इसराइली सेना ने भी कड़ा पलटवार किया आईडियफ ने बताया कि उनके फाइटर जेट ने लिबनान में जोरदार हवाई हमले किये इसमें हिजबुल्ला के कई ठीकानों को निशाना बनाये गया इस बीच हिजबुल्ला लडाके की मौत पर हिजबुल्ला नेता ने इसराइल को कड़ा संदेश दिया हसन फदल्ला ने कहा हतियारों और टकराव की आग के अलावा इसराइली दुश्मनों के साथ कोई बात चीत नहीं होगी हिजबुल्ला अपने रुक और इसराइली कबजे के विरोध के अपने अधिकार पर द्रिड रहेगा प्रतिरोध विजई रहेगा हिजबुल्ला लेबनान के सभी बॉडरों पर सेना तैनात करना जारी रखेगा बतादे की 8 अक्टूबर के बाद से हिजबुल्ला अतंकी संगठन इसराइल के इलाकों में रोजाना लेबनान बॉडर से सैन इचोकियों और रहाइशे इलाकों में हमला करने से बाज नहीं आ रहा है हिजबुल्ला की ओर से ये हमले गाजा में हमास आतंकी संगठन के समर्थन में किये जा रहे है इस्राइल की ओर से आरोब लगाया जाता है कि हेजबुल्ला को इरान पर्दे के पीछे से आर्थिक और हत्यारों की मदद करता है